Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है because आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट आई हुई वैकेंसीज के बारे में, जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जॉब भी आ चुकी है, वो भी आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। सो ये जो अपडेट है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से भी आया है, वो भी आपको आगे बताऊंगी। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए, जैसे क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, सबसे इंपॉर्टेंट बात अप्लाई कैसे करना है, क्योंकि ये आपकी अर्जेंट हायरिंग होने वाली है। ध्यान से समझ लेना अप्लाई कैसे करना है, उसके लिए प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे किन वैकेंसीज के लिए किस तरीके से आपको अप्लाई करना होगा। सबसे अच्छी बात तो ये है कि इसमें कोई एप्लीकेशन की फ़ी आपको पे नहीं करनी है, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है, चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है, मेल है फीमेल है, और आपका इन वैकेंसीज में एग्ज़ाम भी नहीं होने वाला है। डायरेक्ट आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है। कैसे, किस बेसिस पे, कौन-कौन सी इसके अलावा भी वैकेंसीज आई है, हर एक चीज़ को डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट आपने ज़रूर देखना है। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी काफ़ी सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। सो आप अपने क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे ना, तब भी आपको फर्स्ट नंबर पे हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बात करेंगे लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है। तो सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। इसके अलावा मैंने आपके लिए एक न्यू चैनल भी क्रिएट कर दिया है, कुछ अपडेट हम यहाँ पर डिस्कस किया करेंगे और कुछ अपडेट हम वहाँ पर डिस्कस किया करेंगे। खास तौर पे बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट्स देखने को मिलते हैं, अगर हम वर्क फ्रॉम होम जॉब की बात करें, हमारी सिलेक्शन नहीं हो रही है या हम किस किस तरीके से इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर हो सकते हैं, तो उससे रिलेटेड वीडियोस भी आपको उस चैनल पर जरूर देखने को मिलेगी। तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं मीत शर्मा, वैसे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दिया हुआ है, क्लिक करके अभी जाकर आप उसको सब्सक्राइब कर लेना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाओ। सो ये जो अपडेट आया हुआ है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के जॉब का, ये आया हुआ है SBI कार्ड की तरफ से। बिल्कुल फ्रेश जॉब अपडेट है, आज आया है, एक घंटा पहले ये जॉब अपडेट आया, तो सबसे पहले आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ। एनी फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बेस्ट सैलरी आपको यहाँ पर पे की जा रही है। यहाँ पर एक्सपीरियंस अगर चाहते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बट फ्रेशर्स पे ज़्यादा मेरा फोकस रहता है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट्स आते हैं कि हमारे लिए वैकेंसीज कम आती है।
तो आपको इसके लिए अप्लाई ज़रूर से करना है। सबसे पहले अगर हम पहले जॉब के बारे में बात करें ना, पहले हम पहले जॉब की बात करेंगे, उसके बाद उसका क्या वर्क रहने वाला है, फिर मैं आपको प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके बताऊंगी कैसे अप्लाई करना है। उसके बाद सेकंड जॉब अपडेट हम डिस्कस करेंगे, वो भी बहुत बढ़िया जॉब अपडेट है। तो इसमें जो पहली जॉब आई हुई है ना, वो एसोसिएट प्री डिसीजनिंग केवाईसी के लिए है, नाम से समझ में आ रहा है। तो इसमें आपका डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड वर्क आपका रहने वाला है। अलग अलग लोकेशन वाइज ये वैकेंसीज है और ये आपकी वर्क फ्रॉम ऑफिस जॉब रहने वाली है। इसमें आपका अगर वर्क की बात करें, सपोज that किसी ने क्रेडिट कार्ड में अप्लाई किया हुआ है, तो आपको क्या करना है, उनकी केवाईसी करनी है। मतलब उन्होंने जो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड किए हैं क्या वो एक्यूरेट है, मतलब क्या उसमें कोई कमी तो नहीं है या कुछ गलत तो नहीं है या कुछ कोई चीज़ ब्लर तो नहीं है। फिर आपको उनसे बात करके उस डॉक्यूमेंट को अरेंज करना होगा अगर उसमें कोई कमी है। बस ये आपका वर्क रहने वाला है ना, सिंपल जॉब। तो अप्लाई आपको इन वैकेंसीज के लिए ज़रूर से कर लेना है। सो ये आपका बेसिक वर्क रहेगा। ट्रेनिंग भी आपको दी जाने वाली है SBI कार्ड की तरफ से। तो काफ़ी बात करते हैं पहले इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, उसके बाद सेकंड जॉब के बारे में बात करेंगे। तो अगर पहले जॉब के बारे में बात करें कैसे अप्लाई करना है, तो मैंने आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया है। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने पर नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे ना, लास्ट में आपको देखने को मिल जाते हैं रिक्वायर्ड लिंक। रिक्वायर्ड लिंक में आपको ये देखिए link one and link two देखने को मिल जाएगा। ये वाला इंटरफेस आपके सामने बेसिकली ओपन होगा। ये लास्ट में आप आएंगे ना, ये लिंक वन एंड लिंक टू है। अब पहली जॉब के लिए हम क्लिक कर लेते हैं लिंक वन पर। लिंक टू जो है ना वो आगे आपको समझाऊंगी, वो भी बहुत बढ़िया जॉब है, उसमें भी आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है। तो फर्स्ट जॉब पे जैसे क्लिक करेंगे ना, ये वाला इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये अलग अलग लोकेशन वाइज वैकेंसीज है, एनी फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे सिमिलर जॉब्स भी आपको देखने को मिल जाती हैं, मतलब इसी से रिलेटेड आपको जॉब्स देखने को मिल जाती हैं। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे पता है क्या है, फ़ी कोई है नहीं, हर कोई आप में से अप्लाई कर सकते हैं। आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये मुझे बेस्ट चीज़ लगी, इसलिए मैं सबसे पहले आपके लिए ये वाला अपडेट ही लेकर आई हूँ। अब यहाँ पे देखिए अप्लाई के लिए आपको यहाँ ऑप्शन मिल रही है, ब्लू ब्लू में हाईलाइट है अप्लाई नाउ की। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखिए उन्होंने मेंशन किया है you don't need to have an account, मतलब आपको इसको अप्लाई करने के लिए किसी अकाउंट को क्रिएट करने की नीड नहीं है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, ईमेल आईडी अपने यहाँ पे मेंशन करनी होगी, ये मैंडेटरी फील्ड है। इसके अलावा आप इससे इसके बिना आप कंटिन्यू नहीं कर सकते। ईमेल आईडी को मेंशन करके I agree with terms and conditions पर आपको क्या करना है, टिक कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब क्या करना है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना होगा। आपका नेम मेंशन करना है, contact number, alternate contact number, qualification आपकी क्या है, कब आपने पास आउट की है, कहाँ से पास आउट की है, एंड अदर रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी है। इसके अलावा वहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगी।
आप फ्रेशर है या एक्सपीरियंसड है, फ्रेशर है तो फ्रेशर पे क्लिक कर देना। अगर कोई एक्सपीरियंस है तो उनको सेलेक्ट कर लेना है कितने टाइम का एक्सपीरियंस है, और अगर कहीं पे वर्किंग है तो आपको नोटिस पीरियड वहाँ पे सिलेक्ट करना होगा कितने टाइम का आपने दिया हुआ है। बस सबमिट कर देना लास्ट में। इसी तरीके से अप्लाई करेंगे ना, कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है। सो, जो जो स्टेप मैंने आपको अभी बताए हैं ना, इन्हीं स्टेप को फॉलो करते हुए आपको अप्लाई करना है तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। अगर हम पहले वाले जॉब के लिए एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है ज़ीरो से वन ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। Zero means as a fresher आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई ऐसे कैंडिडेट है जिनको वन ईयर तक का एक्सपीरियंस है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर ही सकते हैं। ऐसा भी नहीं है कि केवाईसी में ही हो, किसी में भी है तो आप अप्लाई कर देना, आपको सैलरी हाइक मिल जाते हैं, ये बेनिफिट मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा एलिजिबिलिटी की बात करें, इसमें एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो टाइप की वैकेंसीज है अलग अलग लोकेशन वाइज। एक पोस्ट के लिए B com, B B A, M B A वाले अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें आपकी अप टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो सकती है, ठीक है। ये तो है पहली जॉब की एलिजिबिलिटी। अब बात करते हैं सेकंड कौन सी प्रोफाइल है, उसके लिए कैसे आपको अप्लाई कर लेना है। सेकंड जो प्रोफाइल है ना, इसमें भी आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है, एनी ग्रेजुएट अप्लाई इसमें कर सकते हैं। प्रोफाइल की बात करें तो एसोसिएट के लिए ये वैकेंसीज आई हुई है। इस पोस्ट के लिए आपको जो सैलरी है अप टू थर्टी थाउजेंड तक हो सकती है, उसके अकॉर्डिंगली आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। ये भी आपकी वर्क फ्रॉम ऑफिस जॉब रहने वाली है। इस जॉब के लिए एक और एलिजिबिलिटी है जो कि इन्होंने मेंशन किया है। एसोसिएट के लिए आपको सैलरी भी हाइक दी जा रही है। इसके अलावा इन्होंने यहाँ मेंशन किया कि आपको केवाईसी का वन ईयर का एक्सपीरियंस है, किसी भी डिपार्टमेंट का हो, तो आप इस वाली प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर सकते। जो पहली वाली जॉब है ना, उसके लिए हर कोई अप्लाई कर सकता है। सेकंड वाली के लिए उन्होंने वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है केवाईसी का, अगर आपको है, मतलब आपने डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी वर्क किया हुआ तो ज़रूर इसके लिए अप्लाई कर देना। आप दोनों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आप सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। अब ये तो होगी अप्लाई की बात। अब बात आती है इसमें कैसे आपकी सिलेक्शन होने वाली है। सिलेक्शन की अगर हम बात करें, यहाँ पे डिस्क्राइब तो नहीं किया है, बट जिस तरीके से नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है इसमें आपकी वॉक इन इंटरव्यू तो डेफिनेटली हो सकती है, उसके बेसिस पे आपकी सिलेक्शन होने वाली है, क्योंकि एग्जाम है नहीं, अब डायरेक्टली हायरिंग ऐसी भी नहीं होने वाली कि सीधा आपकी ज्वाइनिंग हो जाए। ऑब्वियसली आपकी इसमें इंटरव्यू तो होगी ही, जो कि वॉक इन होने वाली है। एक राउंड हो सकता है या दो राउंड आपके हो सकते हैं, ठीक है। उसके बेसिस पे आपकी इसमें सिलेक्शन होने वाली है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.